हेलो गाइस, WEALTH EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज संडे का दिन है तो आज मैं आपके लिए निफ्टी का व्यू और पाँच स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक लेके आया हूँ, जो आने वाले वीक में अगर वो लेवल के आसपास मिलते हैं तो वो स्टॉक में अच्छी रैली आ सकती है। तो उससे पहले गाइस आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाकर Telegram चैनल ज्वाइन करना है। अपने लाइव मार्केट में भी आपको सबसे पहले यहाँ पे कुछ भी अपडेट होगी तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो Telegram आप डिस्क्रिप्शन में लिंक ही दिया, वहाँ जाके ज्वाइन कर सकते हो। अभी अपने चलेंगे पहले निफ्टी का व्यू देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको पाँच स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक बताऊंगा जो आने वाले वीक में अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो उसमें निफ्टी का व्यू आपको पता होगा गाइज, लास्ट संडे का वीडियो देखोगे तो आपको पता चलेगा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल अपने वहाँ पे दिया था, ये वाला जो था चौबीस हज़ार एक सौ पचहत्तर से लेके चौबीस हज़ार पचास का। तो लास्ट वीक देखोगे तो निफ्टी का लो कितना था, चौबीस हज़ार जीरो और निन्यानवे के आसपास, यानी कि चौबीस हज़ार सौ के आसपास था। और अपना वैसे चौबीस हज़ार एक सौ पचहत्तर पे समझो बाइंग हो गया था, उसके बाद नीचे स्टॉप लॉस नहीं हुआ और चौबीस हज़ार पाँच सौ का टारगेट भी आ गया था। तो वो आपको ध्यान में रखना है। हालांकि फ्राइडे को अपने एक इंट्राडे भी दिया था तीस पॉइंट के स्टॉप लॉस से, वो ट्रिगर हो गया था, लेकिन क्लियर बोला था कि अगर किसी ने ओल्ड पोजीशन रखी है तो वो चौबीस पाँच सौ के लिए ट्रेल करके जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखोगे तो लास्ट वीक अपने ऐसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ की थी निफ्टी फिफ्टी की, अभी मैं बात कर रहा हूँ। तो लास्ट वीक अपने क्या एनालिसिस किया था डेली चार्ट के ऊपर निफ्टी फिफ्टी में क्लियर कट ऐसे ड्रॉ किया था। लास्ट वीक का, लास्ट सैटरडे संडे का वीडियो देखोगे तो उसमें क्लियर कट निफ्टी यहाँ पे क्लोज दिया था। उसके बाद अपने प्रेडिक्शन ऐसा था कि ट्रेंड लाइन के आसपास आएगा, अगर उसके बाद भी गिरेगा तो ये जो डिमांड जोन ड्रॉ किया था वहाँ पे आएगी निफ्टी। तो वह सेम ऐसा ही किया, ट्रेंड लाइन के नीचे चली गई थी लेकिन फिर से यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर चली गई। तो ये तो हो गया लास्ट वीक का एनालिसिस जो अपना एकदम सटीक साबित हुआ है। अभी क्या हो सकता है आने वाले वीक में, तो अभी देखो ट्रेंड लाइन यहाँ से अभी शिफ्ट करेंगे, अपने यहाँ पे चेंज करेंगे, ये आपको टाइम टू टाइम चेंज करते रहना पड़ेगा। तो अभी आपको ये पूरा चैनल दिख रहा है निफ्टी फिफ्टी का, आपको ध्यान से देखोगे तो ये अपर चैनल है और ये नीचे का लोअर चैनल है। तो अभी क्या हो सकता है निफ्टी में, अगर यहाँ से निफ्टी गिरेगी तो उसको एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ से बाउंस बैक आ सकता है। लेकिन अपने को ये ध्यान में रखना है कि इसके बाद भी यहाँ गिरेगा तो फिर से बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है। तो डिमांड जोन आपका वही रहेगा चौबीस हज़ार दो सौ से लेके चौबीस हज़ार नब्बे का। तो आपको एंट्री कब करनी है, अभी कुछ नहीं करना है क्योंकि आपका स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन यहाँ पे, अगर आपने यहाँ पे एंट्री की तो आपका स्टॉप लॉस बड़ा हो सकता है। इसलिए क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है। अगर निफ्टी फिर से चौबीस हज़ार दो सौ की रेंज में आती है तो वो आपका बाइंग जोन होगा। चौबीस हज़ार नब्बे के स्टॉप लॉस से आप होल्ड करके रखोगे तो फिर से निफ्टी चौबीस हज़ार पाँच सौ के लेवल दिखा सकती है। तो बाय ऑन डिप वाला मार्केट ही है, तो ज़्यादा फोकस नहीं करना है आपको। डिमांड जोन के आसपास बाइंग आए तो वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो निफ्टी में। अभी बाइंग मत कर लेना, अगर सेलिंग का भी मत सोचना क्योंकि स्ट्रॉन्ग ऊपर की साइड जा सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे सेल करोगे तो मे बी आपका स्टॉप लॉस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो क्लियर हो गया आपका बाय ऑन डिप वाला मार्केट है आने वाले वीक में, वो आपको ध्यान में रखना है। अभी अपने चलेंगे निफ्टी में के, तो आपको लेवल बता दिए। अभी पांच स्टॉक जिसमें अच्छी रैली आ सकती है उसमें पहले स्टॉक का नाम है सेल।
सेल एक ऐसा स्टॉक है जो मैंने आपको लास्ट वीक में भी बोला था, सेल स्टॉक का नाम है। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे तो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको ये बड़ी सी कैंडल दिख रही है, वो कौन सा है, चार जून की कैंडल है जो काउंटिंग डे था वहाँ की। तो वहाँ पे सेल ने 125 का लो मारा था। उसके बाद लास्ट वीक भी देखोगे तो गिरते गिरते 125 का लो मारा। अपने लास्ट वीक दिया था लेकिन अपना ए लेवल था उसके ऊपर जाए तभी भी एक्टिव था, लेकिन हुआ नहीं था कॉल एक्टिव, उसके बाद स्टॉक में गिरावट आ गई। तो ये सेल का स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन कहाँ पे है, 130 से लेके 125 के बीच में। और आपको जो 200 सिंपल मूविंग एवरेज जो दिख रही है, अभी स्टॉक क्या कर रहा है, उसके नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि अभी नीचे है तो अभी यहाँ से चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डिमांड जोन भी है तो यहाँ पे बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है। लेकिन अभी आपका 200 सिंपल मूविंग एवरेज रिजेक्शन का अभी काम करेगा, इसीलिए आपको तुरंत बाय नहीं करना। 200 सिंपल मूविंग एवरेज के भी ऊपर स्टॉक जाता है तभी आप पोजीशन बना सकते हो, यानी कि इसके ऊपर जाएगा तभी आपका कॉल एक्टिव होगा या आपका फाइनल स्टॉप लॉस हो जाएगा। और जैसे ही अगर ऐसा हुआ समझो कि आने वाले वीक में, तो बहुत बड़ी रैली ऊपर की साइड आ सकती है और स्टॉक 150 155 के लेवल भी 10 दिन के अंदर दिखा सकता है। तो आपको क्या करना है, अभी कहाँ पे क्लोजिंग है 131 है, तो अभी कुछ नहीं करना। स्टॉक कल समझो कि 133 और 125 के बीच में ओपन होना चाहिए और 133 के ऊपर पहले जाना चाहिए, तो आपका कॉल एक्टिव हो जाएगा। और उसके बाद 150 के टारगेट 10 दिन थोड़ा वेट करना पड़ेगा, लेकिन आ सकते हैं। वेट एंड वॉच करोगे तो आपको एक्यूरेसी अच्छी मिलेगी। अभी फोमो में आके ऐसा मत सोच लो कि अभी सस्ते में मिल रहा है तो यहाँ पे ही बाय कर लेता, छोटा सा ही स्टॉप लॉस है। बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं, छोटे से छोटे स्टॉप लॉस लगाते हैं और बार बार वो ट्रिगर होते रहते हैं। उससे अच्छा तो एक ट्रेड लो, लेकिन कंफर्मेशन के साथ ट्रेड लो, क्योंकि अभी देखो स्टॉक कहाँ पे है, 200 सिंपल मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे तो आपको बिल्कुल बाइंग करनी ही नहीं है। अगर स्टॉक में स्ट्रॉन्ग रिवर्सल आएगा उसके बाद ही आपको बाइंग करनी है। तो अपना पहला स्टॉक हो गया सेल, जिसमें अच्छी रैली आ सकती है, वेट एंड वॉच करना है, उसके बाद आप पोजीशन बना सकते हो। दूसरा स्टॉक है ग्रासिम। ग्रासिम में भी आप ध्यान से देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस कर रहे हैं। स्टॉक का यहाँ पे देखो सप्लाई जोन था, स्टॉक नीचे आया, फिर से सप्लाई जोन, फिर से स्टॉक नीचे आया, फिर से सप्लाई जोन नीचे आया, फाइनली ब्रेकआउट देके ऊपर गया। तो अभी ये क्या हो गया, डिमांड जोन का काम करेगा, यहाँ से बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है। लेकिन फ्राइडे को ही देखोगे तो स्टॉक बहुत ऊपर चढ़ चुका है, तो अभी क्या करेंगे, अपने अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे लगाएंगे, तो स्टॉक को गिरने देना है। आने वाले वीक में अगर स्टॉक गिरता है नीचे की साइड तो वो आपका बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा या आपका फाइनल स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो अभी 2600 के आसपास क्लोजिंग दिया है, तो अभी कुछ नहीं करना, स्टॉक को गिरने देना है। 2550 के आसपास आता है तो वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो विद स्टॉप लॉस ऑफ 2470 का आपका स्टॉप लॉस है। 2700 के टारगेट वन वीक में स्टॉक दिखा सकता है। लेकिन कब आपको पोजीशन बनानी है, स्टॉक को थोड़ा सा गिरने देना है, उसके बाद पोजीशन बनानी है। वो स्टॉक कभी भी गिर सकता है, समझो कि मंडे गिरे नहीं तो ट्यूसडे, वेनसडे, थर्सडे कभी भी आपको 2550 के आसपास मिले तो वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो विद स्टॉप लॉस ऑफ 2470।
तो दूसरा स्टॉक हो गया ग्रासिम, जिसमें अच्छी रैली आ सकती है, लेकिन आपको थोड़ा सा गिरावट में बाय करना है, क्योंकि अभी बाय करोगे तो स्टॉप लॉस थोड़ा दूर आ जाएगा। अभी गाइज मैं आपको तीसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है एस्कॉर्ट्स। तो एस्कॉर्ट्स में क्या हो सकता है गाइज, अगर जो भी मैं आपको एनालिसिस करता हूँ आपको समझ में आता है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट करके आप मोटिवेट भी कर सकते हो। तो एस्कॉर्ट स्टॉक का नाम है, डेली चार्ट के ऊपर सेम प्राइस एक्शन है। यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक ऊपर गया है, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, उसके बाद फिर से यहाँ पे सपोर्ट लिया और यहाँ से बाउंस बैक करके स्टॉक ऊपर जा सकता है। स्टॉक का ये स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है। अभी स्टॉक कहाँ पे thirty seven hundred thirty two के आसपास है, तो इसको भी थोड़ा सा गिरने देना है छत्तीस सौ अस्सी के आसपास, क्योंकि अपने स्टॉप लॉस यहाँ पे नीचे की साइड लगाएंगे तो थोड़ा सा स्टॉक गिरेगा, वहाँ पे पोजीशन बना सकते हो। पैंतीस सौ नब्बे का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। थर्टी नाइन हंड्रेड के टारगेट वन वीक में स्टॉक में आ सकते हैं, लेकिन स्टॉक को थोड़ा सा करेक्शन है, उसके बाद पोजीशन बनाओगे तो आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा होगा। तो ये अपना तीसरा स्टॉक हो गया एस्कॉर्ट, जिसमें अच्छी रैली आ सकती है, लेकिन अभी बाय नहीं करना, स्टॉक को गिरने देना है। जब भी स्टॉक गिरे एक या दो दिन में कभी भी गिरे तब, अगर स्टॉक नहीं गिरता और स्टॉक ऊपर सीधा चला जाता है तो फोमो में आके भी बाइंग नहीं करना, छोड़ देना है उसको। तो ये अपना तीसरा स्टॉक हो गया जिसमें अच्छी रैली आ सकती है। अभी गाइस मैं आपको चौथा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है जाइडस लाइफ साइंस। तो इसमें क्या हो सकता है, जाइडस लाइफ स्टॉक का नाम है, डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं। सिंपल सा एनालिसिस से देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, स्टॉक ने यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लिया और फ्राइडे को ट्रेंड लाइन का जो भी सपोर्ट कैंडल था उसके ऊपर भी चला गया है। यानी कि लॉजिकली आपका कॉल एक्टिव हो चुका है, तो अभी आपको इसको रिवर्सल का वेट नहीं करना क्योंकि आपका लॉजिकली कॉल एक्टिव हो चुका है। तो अभी आपको करना क्या है, ग्यारह सौ एटी सेवन के आसपास है, तो कल आप इसको ओपन प्राइस पे ही कहीं पे भी बाय कर सकते हो। जो भी ओपन प्राइस, आपको इतना ध्यान रखना है कि जो भी क्लोजिंग प्राइस है उससे वन परसेंट तक ओपन होता है तब तक चलाएंगे। अगर स्टॉक समझो कि दो परसेंट गैप अप हो गया तो आपको वेट करना है वन परसेंट की रेंज में आने का, उसके बाद पोजीशन बना सकते हो। तो वहाँ तक आप उसको पोजीशन बना सकते हो। स्टॉप लॉस लगाना ग्यारह सौ पचपन का, बारह सौ चालीस के टारगेट वन वीक में स्टॉक दिखा सकता है, लेकिन इसको ओपन प्राइस पे ही बाय कर सकते हो क्योंकि अपना कॉल ऑलरेडी एक्टिव हो चुका है, इसलिए वेट एंड वॉच करने की ज़रूरत नहीं है। स्टॉक का नाम है जाइडस लाइफ। अभी गाइज मैं आपको पांचवा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है एस्ट्रल। एस्ट्रल में अच्छी रैली आ सकती है, उसके पीछे का अपने लॉजिक देख लेते हैं। डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक का नाम है एस्ट्रल। तो यहाँ पे भी देखोगे तो स्टॉक मल्टीपल सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पे देखो स्टॉक नीचे आया, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, फिर से ऊपर गया, यानी कि बहुत टाइम से स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, लेकिन अचानक क्या हो गया देखोगे तो उसका सपोर्ट ब्रेकडाउन हो गया, लेकिन उसको फॉलोअप सेलिंग नहीं मिला। इसका लो देखोगे तो कितना था, ये रेड कैंडल का अठारह सौ साठ के आसपास था और यहाँ पे फ्राइडे का लो देखोगे तो अठारह सौ बासठ का था, यानी कि फॉलोअप सेलिंग जो आनी चाहिए वो नहीं आई है, यानी कि स्टॉक में यहाँ से कभी कभी क्या होता है फॉल्स ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आपको तो पता है होते रहते हैं। तो यहाँ से स्टॉक में और स्पिनिंग टॉप जैसा भी बना है तो यहाँ से बहुत बड़ी कैंडल ऊपर की साइड बन सकती है और स्टॉक में ऊपर जा सकता है, बहुत हाई चांस है। लेकिन ये पूरा अभी के लिए तो आपको सप्लाई जोन ही काउंट करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार ब्रेकडाउन दे चुका है तो अभी इसको अपने सप्लाई जोन काउंट करते हैं। जैसे ही सप्लाई जोन के ऊपर जाता है स्टॉक तो बहुत बड़ी अच्छी रैली आएगी और अपने इसको मानेंगे कि ये स्टॉक का फॉल्स ब्रेकडाउन था, अभी स्टॉक फिर से ऊपर जाने के लिए रेडी है। तो आपको वेट एंड वॉच करना है और सप्लाई जोन के ऊपर जाने का वेट करना है। 1890 के आसपास है तो अभी आपको कुछ नहीं करना। 1933 के ऊपर अगर पहले स्टॉक जाता है तो आपका स्टॉक में सप्लाई जोन के ऊपर स्टार्ट हो जाएगा ट्रेडिंग करना। उसके बाद 1860 का स्टॉप लॉस लगा के 2050 के लेवल वन वीक में स्टॉक दिखा सकता है। तो वेट एंड वॉच करना है, 1933 के ऊपर पहले जाता है तभी आपको पोजीशन बनानी है। अगर स्टॉक यहाँ से ओपन होके समझो कि 1855 का लो मार दिया नीचे की साइड तो इग्नोर करना है, फिर वो अपना इनवैलिड सेटअप हो जाएगा। इसीलिए आपको रिवर्सल का वेट करना है, उसके बाद पोजीशन बना सकते हो। स्टॉक का नाम है एस्ट्रल, जो डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस किया। तो गाइज मैंने आपको निफ्टी का व्यू बता दिया, बाय ऑन डी पे नीचे आए तभी पोजीशन बनाना है। सेल में आपको कंडीशनल बाइंग करना है, ग्रासिम में आपको गिरावट में बाय करना है, एस्कॉर्ट को भी गिरावट में बाय करना है। जाइडस लाइफ एक ऐसा स्टॉक है जो आप ओपन प्राइस पे ही पोजीशन बना सकते हो और एस्ट्रल में आपको कंडीशनल बाइंग करना है। तो पांचों स्टॉक अच्छे हैं, डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है। यहाँ पे आपको लेवल और स्टॉप लॉस भी दिख जाएंगे, अगर उसमें से स्टॉप लॉस होते हैं तो भी आपको एग्जिट करना पड़ेगा, वो आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज आज की वीडियो में इतने थे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना। और आज संडे का दिन है तो रात को 9 बजे क्या होता है, अपना लाइव सेशन होता है, तो आज रात को लाइव सेशन मिस मत करना। रात को 9 बजे संडे का दिन है, तो मिलते हैं सीधा लाइव सेशन में। Bye bye, take care, see you at night.